बट हाँ, थोड़ी बहुत गलतियां ऑब्वियसली सोल की तरफ से हुई भी यहाँ पे, जो चीज़ तुम्हें यहाँ पे देखने को मिलेगी। जैसे इस प्लेयर को, जोकर को डैमेज बहुत ज़्यादा किया, और ये चीज़ कहीं ना कहीं प्लेयर्स में आ भी जाती है। मैंने तुमसे पहले भी इस चीज़ के बारे में बात करी थी कि जब नई टीम बनती है तो उनके अंदर एक अलग से जोश होता है और वो जिस तरीके से खेलते हैं उनको लगता है कि हर बार वो उस तरीके से खेल सकते हैं। बट नहीं सर जी, ऐसा नहीं होता है। सामने वाली टीम कुछ ना कुछ आपके बारे में रीड करेगी और आप जब सोच के चलते हो ना कि नहीं मेरे को कोई नहीं मार सकता और हम तो हमेशा वो चीज़ कर लेंगे, तब आपका एक काइंड ऑफ डाउनफॉल तरीका का होता है। बट ठीक है, चलेगा वो चीज़। जैसे अभी यहाँ पे जोकर था, ठीक है, अक्षत को इतना ज़्यादा डैमेज पड़ा, बट गॉब्लिन को देखो, गॉब्लिन को देखो वो पैन लेके जा रहा है। मतलब इतने क्रिटिकल सिचुएशन में जहां पे दो टीम ऑलरेडी फाइट कर रही हैं और तुमको भी पता है कि आ, ये जस्ट अभी तीसरा मैच है, ठीक है, तीसरा मैच है। सोल के पास पूरा मौका था कि वो सेकंड प्लेस एटलीस्ट ले सकती थी। सेकंड प्लेस पूरे इवेंट में वो बड़े आराम से ले सकती थी, डिफरेंस ज्यादा था भी नहीं। जब नई टीम आप बनाते हो और आप खेलना चालू करते हो तो सारी चीजें आपके फेवर में चल रही होती हैं, सारी चीजें बहुत अच्छे से चल रही होती हैं, तो आपको लगता है कि नहीं यार ऐसे खेल रहे थे, पिछली बार हो गया था तो इस बार भी हो जाएगा। नहीं सर जी, हर बार नहीं होगा, हर बार वो चीज़ आप नहीं कर सकते। सामने वाली टीम्स भी हैं जो इम्प्रूव कर रही होंगी, सामने वाली भी टीम्स हैं जो आपको देख रही होंगी कि आप एक्चुअली में खेल किस तरीके से रहे हो। चीज़ अगर गॉब्लिन ने नहीं करी होती तो उनके प्लेयर सर्वाइव कर रहे होते और हो सकता था, एक बार के लिए हो सकता था कि फाइट रीसेट ना हो पाती, उससे पहले ही सोल वाले चार्ज कर देते। गॉब्लिन को क्या ही बजाया ओमेगा ने इसके बाद, एह मस्त गालियां दी क्या।